दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों राजस्थान हाईकोर्ट का बड़ा फैसला और राजस्थान की एक ऐसी भर्ती जिसमें तकरीबन छप्पन सौ के आसपास पद थे, उसी को लेकर के अपडेट है और परिणाम यहाँ पर दोबारा जारी हो सकता है। अगर कोर्ट के अकॉर्डिंग चीज़ें सही पाई गई तो यहाँ पर ये जो परिणाम है ये यहाँ पर दोबारा जारी करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक सुना है, बहुत ही बड़ी खबर है उन पचपन सौ युवाओं के लिए जो कहीं ना कहीं अंतिम परिणाम का इंतज़ार कर रहे थे, फाइनल रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे, उन सब के लिए एक बड़ा झटका ये। पूरी खबर क्या है, कौन सी भर्ती का मामला है, सब कुछ आपको बताते हैं। इसके अलावा देखिए ये जो जानकारी है एजुकेशन चौक नामक जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ से ली गई है। पीटीआई भर्ती जो है दोस्तों 2022 का ये मामला है। जोधपुर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला और विवादित प्रश्न थे, लिखित परीक्षा की गई थी 25 सितंबर 2022 को। और दोस्तों इसमें क्या हुआ है कि कुछ जो प्रश्न थे यहाँ पर विवादित थे, उनके उत्तरों को यहाँ पर बोर्ड की तरफ से कुछ और बताया गया। तो अब प्रश्न उत्तर विवाद पर एक्सपर्ट कमेटी के गठन के आदेश यहाँ पर राजस्थान हाईकोर्ट ने दिए हैं। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा है कि विवादित प्रश्नों को जांच के बाद अगर फेरबदल होता है तो परिणाम छः सप्ताह में जारी करना है। तो यहाँ पर एक्सपर्ट कमेटी गठित करनी होगी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को पीटीआई भर्ती को लेकर के। और एक्सपर्ट कमेटी की जांच में अगर कुछ उत्तर चेंज होते हैं तो यहाँ पर वो परिणाम छः सप्ताह में जारी करना होगा राजस्थान हाईकोर्ट के फैसले के अकॉर्डिंग राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को। महावीर प्रसाद की याचिका थी और ये जो परीक्षा है दोस्तों पीटीआई भर्ती का मामला है, पच्चीस सितंबर 2022 को परीक्षा आयोजित की गई थी। पचपन सौ छियालीस पद हैं। ऐसी भर्ती है जिसमें सबका सिलेक्शन हो रहा है जिन्होंने वेरिफिकेशन कराया है। इसमें दोस्तों 40 प्रतिशत की जो बाध्यता थी और वो 40 प्रतिशत की जो बाध्यता है उसके चलते यहाँ पर इसमें काफ़ी सारे बच्चों के जो प्रश्न उनके अकॉर्डिंग सही थे उनको डिलीट किया गया। डिलीट करने से उनके प्रश्नों के उत्तर कम हुए, उनके सॉरी अंक कम हो गए। अंक कम होने से वो 35 और 40 का जो क्राइटेरिया है उसको फॉलो नहीं कर पा और वजह से बाहर हो गए। तभी ये इस तरीके की चीज़ें सामने आ रही हैं। और इसके अलावा दोस्तों जोधपुर के अलावा राजस्थान हाईकोर्ट की जयपुर बेंच में भी जो ये मामला है पीटीआई भर्ती प्रश्नों का ये भी लंबित है। उसमें शायद 18 को मेरे अकॉर्डिंग सुनवाई होने जा रही है 18 अप्रैल को। तो ये पूरी कहानी है विवादित प्रश्नोत्तरों को लेकर के। लगातार ये जो कर्मचारी चयन बोर्ड हो या भर्ती एजेंसियां हों ऐसे प्रश्न दे देती है। इनके जो एग्जामिनर होते हैं जो प्रश्न पत्र बनाते हैं वो इस तरीके के विवादित प्रश्न दे देते हैं जिनका उत्तर दस किताबों में अलग अलग मिलेगा और उसका असली उत्तर कुछ और ही होता है। और यहाँ पर कर्मचारी बोर्ड क्या करता है या भर्ती एजेंसियाँ क्या करती है, उन प्रश्नों को डिलीट कर देती है। डिलीट करने से ओवरऑल अंक जिस बच्चे ने उसके अकॉर्डिंग सही किया है और जो पढ़ा है वो उसका उत्तर डिलीट हो जाता है और वो क्वेश्चन के मार्क्स चले जाते हैं और वो कहीं ना कहीं जो क्राइटेरिया तय किया गया है न्यूनतम अंकों का उसमें नहीं आ पाते। तो यहाँ पर अब देख सकते हैं आप लोग पीटीआई भर्ती को लेकर के अधिवक्ता रघुनंदन शर्मा ने पैरवी करती की थी याचिकाकर्ता महावीर प्रसाद की। और दोस्तों अब यहाँ पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के लिए बड़ी पसोपेश है। अंतिम परिणाम का इंतजार कर रहे थे पाँच हज़ार से ज़्यादा युवा जो इस भर्ती परीक्षा में चयनित हो गए थे, वेरिफिकेशन करा चुके थे, लेकिन अब उन्हें कुछ वेट करना पड़ सकता है। हालांकि कोर्ट की तरफ से स्टे वगैरह नहीं है भर्ती पर, लेकिन फिर भी इस तरीके के जो फैसले आए हैं इनसे निश्चित तौर पर अब बोर्ड को क्या निर्णय लेना है, एक्सपर्ट कमेटी तो उन्हें गठन करनी पड़ेगी, उसके बाद अगर कुछ चेंज होता है तो वो आने वाला वक्त बताएगा। फिलहाल छः सप्ताह में अगर कुछ उत्तर बदलते हैं, कुछ और चीज़ें होती हैं तो छः सप्ताह में परिणाम यहाँ पर राजस्थान हाईकोर्ट को जारी भी करना होगा। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।